एक गांव में एक kutta रहता था। आवारा kutta रोज़ यहाँ वहाँ घूमता था। गांव में उसे खाना मिल जाता था। एक दिन kutta बहुत घूमा पर उस दिन उसे कहीं कोई खाना नहीं मिला। पर थोड़े दूर जाने के बाद कुत्ते को एक Ped दिखाई देता है। उस Ped के नीचे एक Roti दिखाई देती है। kutta बहुत खुश हो जाता है। kutta दौड़ने लगता है और दौड़ के जाता है और वो Roti उठा लेता है। मुंह में Roti को पकड़ के kutta चलने लगता है। चलते चलते कुत्ते को बीच में एक छोटा तालाब दिखता है, जिस पर एक छोटा Pool होता है। अब kutta चलते चलते Pool पर आ जाता है और उसे पानी में एक दूसरा kutta दिखाई देता है और उस कुत्ते के मुंह में भी एक Roti भी दिखाई देती है। कुत्ते को लगता है कि पानी में कोई दूसरा kutta है और उसके पास भी एक Roti है। जैसे ही Pool पर खड़ा kutta पानी में देखता है तो उसे अपना ही pratibimb दिखाई देता है। जैसे ही ये उसे घूरता है, उसका pratibimb भी उसे घूरता है। कुत्ते को पानी में अपनी ही परछाई दिखाई दे रही थी। कुत्ते को समझ में नहीं आ रहा था और उसे लगता है, अगर इसकी Roti मुझे मिल जाए तो मुझे आज दो रोटियां मिलेंगी। कुत्ते के मन में lalach आ जाता है और अपनी परछाई की Roti छीनने के लिए Pool पर खड़ा kutta bhonkna लगता है। जैसे ही kutta bhonkna लगता है, उसके मुंह से Roti पानी में गिर जाती है और कुत्ते को Roti नहीं मिलती। कुत्ते को बहुत बुरा लगता है। कुत्ते को एक Roti भी नहीं मिलती। kutta अपने lalach के वजह से अपनी एक Roti भी खो देता है। दो रोटियां खाने के lalach में कुत्ते को एक Roti भी नसीब नहीं होती। कुत्ते को ऐसा नहीं करना चाहिए था। हमें इस कहानी से यही सीख मिलती है, कभी भी lalach नहीं करना चाहिए। हमारे पास जो है उसमें santusth रहना चाहिए।